सब्सक्राइब कीजिए हमारे और आपके चैनल को इस सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और साथ में ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हे गाइस, तो फाइनली कल Samsung ने Samsung Galaxy A7 के लिए एक बाइनरी अपडेट पास किया और ये ज़्यादा एमबी का अपडेट भी नहीं है, सिर्फ दो पॉइंट लगभग सेवेंटी थ्री एमबी का ये अपडेट आया हुआ है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि लास्ट अपडेट ये कल ही आया था या फिर मैंने आज किया, जिस तरह से हम आप देख सकते हैं कि दो पॉइंट सेवन थ्री एम बी का ये अपडेट आया हुआ है। तो ये बेसिकली उतना बड़ा अपडेट नहीं है और इसमें आपको ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेगा भी नहीं, मैं आप लोगों को ऑनेस्टली बोल रहा हूँ। तो इसमें जो कुछ प्रॉब्लम हो रही थी Samsung का जो Pie अपडेट आया था Samsung के Samsung Galaxy A7 में, तो ये अपडेट के कारण उस सब जो पुराने जो बग्स हो रही थी उनको फिक्स किया गया है। तो जब से ये अपडेट मैंने किया हूँ तब से मुझे कुछ चीज़ों में इम्प्रूवमेंट हुआ है, जो कि Pie अपडेट के बाद आप लोगों को प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी। पहला था बैटरी का ड्रेन इशू, वो अभी यहाँ पर ठीक हो गया। मैं अभी थोड़ा देर पहले लगभग चार्ज किया था हंड्रेड परसेंट और अभी ये नाइन्टी टू पे आ चुका है। तो मेरे ख्याल से बैटरी का जो ड्रेन फास्ट हो रहा था उसका जो इशू था वो यहाँ पर सॉल्व कर दिया गया है। अभी भी आपको एक फरवरी का ही सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिलता है, तो अभी भी आपको Samsung सिक्योरिटी अपडेट लेटेस्ट नहीं दिया है। चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको एक फरवरी का ही सिक्योरिटी अपडेट दिया हुआ है। तो एटलीस्ट Samsung से हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अभी आपको अप्रैल का दे देना चाहिए था या फिर अब तो मई आने वाला है तो मई का दे देना चाहिए। तो देखते हैं फिर आपको मई में अपडेट मिलेगा तो शायद आपको सिक्योरिटी अपडेट भी यहाँ पर मिल जाएगा। तो हीटिंग का जो इशू था वो भी ऑलमोस्ट सॉल्व कर दिया गया है। और मुझे जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, इसके ऊपर मैंने दो तीन वीडियो ऑलरेडी बनाया था कि मुझे नेटवर्क में इशू हो रहा था, तो अभी मतलब पहले से मैं बोल सकता हूँ कि बेहतर हो चुका है, लेकिन अब उतना भी बेहतर नहीं हुआ है। मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि पहले भी प्रॉब्लम हो रही थी और अब भी हल्का फुल्का यहाँ पर प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन उतना नहीं हो रहा है जितना पहले हो रहा था। तो अभी मेरा नेटवर्क का इशू ऑलमोस्ट मतलब एट्टी परसेंट आप समझ सकते हैं कि सॉल्व हो गया है, लेकिन कभी-कभी वो फिर से मतलब वही प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाता है। तो बस दो पॉइंट सेवन थ्री एम बी का अपडेट आया हुआ था और कुछ चीज़ों में इम्प्रूवमेंट किया गया है। कैमरा का जो मोड था उसमें भी कुछ चेंजेस किए गए हैं और आपको आप अच्छे तरह से यहाँ पर डिटेलिंग देखने को मिल जाएगी। और आप लोग बोल रहे थे कि जो सुपर स्लो मोशन है वो पूरी तरह से ख़राब हो गया है, लेकिन तो कैमरा में भी सुपर स्लो मोशन का अपडेट को और अच्छी तरह से इम्प्रूवमेंट किया गया है, तो आप एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। तो ओवरऑल Samsung का ये अपडेट मुझे पसंद आया और कुछ चीज़ों में इंप्रूवमेंट हो चुकी है, तो इसलिए मैं Samsung का भी थोड़ा अच्छा बोलूँगा कि यहाँ पर अपडेट देके आप लोगों ने ये सॉल्व कर दिया। और अभी भी कुछ कुछ प्रॉब्लम हो रही है, अभी मैं मतलब ज़्यादा यूज़ भी नहीं किया हूँ, तो जितना यूज़ करूँगा उतना मुझे पता चलेगा। लेकिन आप लोग अगर यूज़ किए हैं तो आप लोग मुझे बताइए क्या क्या नई चीज़ें ऐड हुई है। बस ज़्यादा एमबी का तो अपडेट नहीं है, फिर भी इसे क्या क्या चीज़ें ठीक हुई है और क्या क्या अभी भी बग्स आपको हो रही है। तो आप लोग अपना राय मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.